CityLive, a platform to sharing your thoughts.
राजधानी जयपुर में ज्ञानम फाउंडेशन की ओर से ज्ञानम एक ऐसे कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है जिसमें कला, संस्कृति, धर्म और आध्यात्म से जुड़े हुए देश भर के विशेषज्ञ मंथन करते हैं, चर्चा करते हैं। इस बार 14 और 15 दिसंबर को इसके दूसरे एडिशन का जवाहर कला केंद्र में आयोजन होना था। पहला दिन सफलतापूर्वक इसका कई सत्रों का इसमें आयोजन हुआ। कई देश भर के विशेषज्ञों ने इसमें गंभीर विषयों पर चर्चा की, लेकिन शाम को राज्य सरकार की ओर से अगले दिन यानी आखिरी और दूसरे दिन 15 दिसंबर को इसके आयोजन पर रोक लगा दी गई। हमारे साथ ज्ञानम फाउंडेशन के प्रेसिडेंट और फाउंडर हैं दीपक गोस्वामी, जो जाने माने पत्रकार भी हैं। आइए इनसे बात करते हैं कि आखिर क्या हुआ, क्या ऐसा कारण था जिसके कारण सरकार को इस पर रोक लगानी पड़ी, क्या इनका कहना है। दीपक जी, ज्ञानम से जो ध्वनित होता है वो होता है ज्ञान का एक मंच, और इसका आपने पहली बार आयोजन भी सफलतापूर्वक किया था, लेकिन इस बार ऐसा क्या हुआ, क्या इसमें कोई विषय से भटके गए थे या इस तरह का कोई विवादास्पद कोई चर्चा हुई थी जिसके कारण सरकार ने इस पर प्रतिबंध लगा दिया, अगले दिन इसको आयोजन नहीं होने दिया गया, क्या कारण रहा?
देखिए, इसके पीछे क्या कारण रहा ये आज तक मैं खुद नहीं समझ पाया हूँ, क्योंकि लगातार जितने भी हमने जो जवाहर कला केंद्र में बुकिंग की थी वो करीब 23 अक्टूबर को हमने बुकिंग की थी और 30 नवंबर को उनको वो सारे विषय, कौन-कौन लोग इस आ रहे हैं देश से, कितने विषय होंगे, उनकी सबकी जानकारी हमने उनको 30 नवंबर को ही दे दी थी। लेकिन 14 तारीख को हमारा कार्यक्रम भी हो गया, बहुत सफल सफलतापूर्वक कार्यक्रम रहा, जिसमें हमारे जो विषय थे वो थे सर्वधर्म समभाव की तहजीब हिंदुस्तान, इसके अलावा गंगा जमुनी तहजीब के प्रतीक भगवान श्री कृष्ण, इसके अलावा सनातन संस्कृति की कसौटी पर कृष्ण भक्ति और सूफीवाद का मिलन। इस तरह के विषयों पे देश के जाने माने जो लोग हैं, गोस्वामी सुशील महाराज हैं जो ग्रेटर नोएडा से आए थे, वो सर्व धर्म सभा के संयोजक हैं पूरे देश के। इनके अलावा बंगला साहिब गुरुद्वारा के जो चेयरमैन हैं परमजीत सिंह चंडोक साहब, वो इस परिचर्चा में शामिल हुए। इनके अलावा देश के जाने माने शायर नाजिम नकवी जो हैं वो इस कार्यक्रम में शामिल हुए। इसके अलावा ऑल इंडिया इमाम एसोसिएशन के जो चीफ हैं इलियासी साहब, उनको इस कार्यक्रम में पहुंचना था। और इसके अलावा देश के बड़े-बड़े पत्रकार राणा यशवंत जैसे लोग इस कार्यक्रम में मौजूद रहे। और अचानक जब दिन भर कार्यक्रम चला, परिचर्चा चली, उसके बाद शाम को हमारा सूफियाना भक्ति संगीत का कार्यक्रम था जो भी काफ़ी सफलतापूर्वक रहा, लोगों ने काफ़ी पसंद किया। लेकिन रात को अचानक जवाहर कला केंद्र के कुछ अधिकारी मेरे पास आते हैं और मैं उनसे कहते हैं कि आप हमारे कार्यालय में आइए। मैं उनके साथ वहाँ गया, देखा तो वहाँ पे बाहर जाते ही देखा तो करीब 40-50 पुलिस के लोग खड़े थे। जब मैं अंदर गया तो वहाँ 7-8 जो JKK के अधिकारी हैं और दूसरे सरकारी अधिकारी वहाँ पर सब बैठे थे। मैंने कहा अचानक ऐसा क्या हो गया? मैंने उनसे पूछा, उन्होंने कहा जो आपका कार्यक्रम है वो विवादित कार्यक्रम है। मैंने कहा इसमें विवाद की कौन सी विषय है, कोई एक आप मुझे विषय बताइए जो विवादित विषय हो। दिन भर हमारा कार्यक्रम अच्छा चला और सबसे बड़ी बात, इस कार्यक्रम के लिए जवाहर कला केंद्र के जो अधिकारी थे वो करीब 3 से 4 घंटे हमारे प्रोग्राम में मौजूद थे, खुद वहां पे हॉल में बैठे हुए मौजूद थे, वो कार्यक्रम देख रहे थे और काफी सराह रहे थे कार्यक्रम को। लेकिन अचानक रात 9:30 बजे उनका ये सूचना आई और मुझसे ही कहा कि ऊपर से मुख्यमंत्री जी की तरफ से काफी दबाव है, चीफ सेक्रेटरी जो हैं उनकी तरफ से काफी दबाव है, तो हम इस कार्यक्रम की जो बुकिंग है आपकी रद्द कर रहे हैं। मैंने कहा देश के कल और लोग आ रहे हैं, लोग पहुंचे हुए हैं, मैं उनको क्या जवाब दूंगा? मेरा जो लाखों रुपया इसमें खर्च हुआ है उसका क्या होगा? उनका ये हम कुछ भी नहीं जानते, लेकिन ये कार्यक्रम नहीं होगा क्योंकि हमें थ्रेट मिली है, कई संगठनों ने इसका विरोध किया है और हमें लिखित रूप में सूचना दी है कि इस कार्यक्रम में विवाद है, ये कि इसके जो विषय हैं वो विवादित हैं। अगर कोई उन समझदार और बुद्धिजीवी लोगों से पूछे कि क्या सर्वधर्म समभाव की तहजीब हिंदुस्तान ये विवादित विषय है, क्या गंगा जमुनी तहजीब के प्रतीक भगवान श्री कृष्ण ये विवादित विषय है, क्या हिंद हिंदू हिंदुस्तान ये विवादित विषय है, क्या सनातन संस्कृति की कसौटी पर भक्ति संगीत और सूफीवाद का मिलन ये क्या विवादित सब्जेक्ट हैं? और अगर ये विवादित हैं तो हाँ, मैं इस तरह के विवाद करूंगा, क्योंकि इस देश का मैं नागरिक हूं। जो सच्चाई है, जो देश हित की बात है, वो मैं आज भी करूंगा, कल भी करूंगा और परसों भी करूंगा, क्योंकि मैं पिछले 2 दशकों से यानी 20 वर्षों से पत्रकारिता कर रहा हूं। मुझे मालूम है कि हमको समाज को क्या देना है, हम सम, देश को क्या दे सकते हैं। एक पत्रकार होने के नाते हमको किस तरह पूरे समाजों को संगठित करके रखना है, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो सिख हो या किसी भी धर्म के लोग हों। हम मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, तो हम बैर रखने के लिए नहीं है। आप देखिए हमारे कार्यक्रम में कितने लोग, करीब 45 से ज्यादा वक्ता जो हर धर्म के अनुयायी माने जाते हैं, जिनकी देश में इज्जत है, जिनको देश में माना जाता है, उनको कहने, वो कुछ कहते हैं तो लाखों लोग उनकी बातों पर भरोसा करते हैं। वो सारे लोग इस कार्यक्रम में मौजूद होने थे, लेकिन सरकार की मंशा अब तक मुझे समझ में नहीं आई है कि क्या उसकी मंशा है जो उन्होंने इसको बैन कर दिया।
दीपक जी, एक कार्यक्रम को करने के लिए बहुत ऊर्जा चाहिए और महीनों की मेहनत चाहिए, और आप और आपकी टीम ने कितने दिनों तक इसकी तैयारी की थी, और इसके बाद में इस तरह का कार्यक्रम को अगर बीच में रोक दिया जाए तो क्या नुकसान होता है, किस तरह से मॉरल डाउन होता है? और एक दूसरी बात यह है कि राजधानी जयपुर एक आकर्षण का केंद्र होता है देश विदेश के पर्यटकों के लिए और यहाँ कला संस्कृति के विविध रूप रंग या कार्यक्रमों में नजर आते हैं। लेकिन इस तरह से अगर ब्यूरोक्रेसी और राजनीति हावी होगी और आयोजन इस तरह के आयोजनों को रोका जाएगा तो इसका असर क्या होगा राजधानी जयपुर के इस वातावरण पर?
देखिए, राजधानी जयपुर की बात करें या इस देश की बात करें, अगर कहीं भी हम जो शांति सद्भावना की बात करते हैं, समाज को आगे ले जाने की बात करते हैं या किसी भी धर्म को हम मजहब को एक साथ मिलन की बात करते हैं, तो ये एक बहुत अच्छा संदेश जाता है कि अलग-अलग धर्म के लोगों ने अपनी अपनी बात समाज के बीच में रखी। और हमारा जो ज्ञानम का मुख्य उद्देश्य है वो उद्देश्य ये है कि धर्म, कला, साहित्य और देश हित के साथ में हम युवाओं को कितना ज़्यादा से ज़्यादा जोड़ें, क्योंकि हमारे युवा हैं वो अध्यात्म से दूर जा रहे हैं, हमारे युवा हैं जो देश हित से दूर जा रहे हैं। तो जब तक वो सिर्फ अर्थ के पीछे यानी रुपयों के पीछे भगेंगे तो वो मानसिक रूप से भी परेशान होंगे, शारीरिक रूप से भी परेशान होंगे। तो हमारा मुख्य रूप से उद्देश्य यह है कि ज़्यादा से ज़्यादा युवा जो है अध्यात्म की ओर आएँ, ज़्यादा से ज़्यादा युवा जो है कला संस्कृति की ओर आएँ और ज़्यादा से ज़्यादा युवा जो है देश हित की बात करें। तो हम ये मंच सिर्फ उसी का ही है जिससे समाज में एक नई ऊर्जा आती है, एक नई दिशा मिलती है। और हम पार्टी पॉलिटिक्स नहीं है, हम ना किसी पार्टी के हैं और ना किसी पार्टी के साथ हैं, हम समाज के साथ हैं, हम देश हित के साथ हैं और हमेशा रहेंगे।
एक और विरोधाभास इसमें नजर आता है कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जब सत्ता संभाली थी वर्तमान कार्यकाल में, तो उन्होंने केंद्र सरकार की आलोचना की थी कि अभिव्यक्ति की आज़ादी नहीं है। पर लेकिन इस तरह के इस वाकये के बाद आपको लगता है कि मुख्यमंत्री गहलोत, उनका नेचर इस तरह का नहीं है, लेकिन क्या उनको गलत फीडबैक दिया गया और इस तरह से जो इसमें आपके कार्यक्रम को बीचों बीच में रोक दिया गया, तो क्या लगता है कि गलत फीडबैक है या गलत तरीके से या कुछ ऐसी कोई लॉबी ऐसी काम कर रही है जो मुख्यमंत्री को गलत कामों के लिए प्रेरित करती है?
देखिए, जहाँ तक विषय का सवाल है तो हमारे दोनों दिन के जो विषय थे वो संविधान के दायरे में रहकर हमने विषय चुने थे। हम संविधान के दायरे से बाहर नहीं जाते हैं, ये हम खुद समझते हैं इस बात को। और जो अगर आप मुख्यमंत्री जी की बात कर रहे हैं, अशोक गहलोत जी की, तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आदरणीय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी जो काफ़ी संवेदनशील हैं, गांधी विचारक हैं और आज से नहीं, मैं पिछले 18 वर्षों से उनसे परिचय है मेरा, लगातार मेरी उनसे समय-समय पर मुलाकात भी होती है। वो इस तरह के नहीं हैं, वो काफ़ी संवेदनशील हैं, समझते हैं हर बात को। लेकिन इस वाले विषय में मुझे लगता है कि उनको, चाहे उनकी ब्यूरोक्रेसी हो या उनके इर्द गिर्द के जो लोग हो, जो उनके सलाहकार हैं, उन्होंने उनको इस विषय पर निश्चित रूप से मिसगाइड किया है, क्योंकि उनकी तरफ से लगातार उनको हमने, मुख्यमंत्री जी को हमने उद्घाटन सत्र के लिए भी आमंत्रित किया था, लेकिन उनकी व्यस्तता के कारण वो नहीं आ पाए। राज्यपाल महोदय जो हैं उन्होंने हमारे पोस्टर का विमोचन किया था। तो इस तरह की कोई भी बात नहीं थी जिससे कि मुख्यमंत्री जी को इस तरह का निर्णय देना पड़े। और मैं ये चाहूँगा आदरणीय मुख्यमंत्री जी से कि वो इस पर गहन चिंतन करें और जो भी उनको मिसगाइड किया है ऐसे लोगों से भी वो सचेत रहें, क्योंकि मुझे लगता है कि वो वो लोग हैं जो उनकी छवि को धूमिल करना चाहते हैं, उनकी छवि को खराब करना चाहते हैं। क्योंकि मुझे लगता है कि राजस्थान में दो ही बड़े नेता रहे हैं जिनको मैं स्वयं उनका प्रशंसक रहा हूं, जिसमें से एक भैरव सिंह शेखावत जी रहे हैं और दूसरे अशोक गहलोत जी रहे हैं। लेकिन इस वाले विषय पे मैं खुद नहीं समझ पा रहा हूं कि ये निर्णय उन्होंने किस तरह लिया और किसके मिसगाइडेंस से लिया। तो मैं आदरणीय मुख्यमंत्री जी से यही कहना चाहूंगा कि वो इस पर पुनः विचार करें और अपने इर्द गिर्द जो इस तरह के लोग हैं जो उनकी छवि को खराब करना चाहते हैं उस पर वो विशेष ध्यान दें।
अभिव्यक्ति की आज़ादी की पैरवी करने वाली गहलोत सरकार ने जिस तरह से ज्ञानम पर पाबंदी लगाई और बीच में ही इस कार्यक्रम को रोक देना पड़ा, इस पर क्या कहते हैं देश के बुद्धिजीवी, आइए जानते हैं।
ज्ञानम फाउंडेशन के दो दिवसीय कार्यक्रम में मैं भी शामिल हुआ और सर्वधर्म समभाव और गंगा जमुनी तहजीब जैसे बहुत ज़रूरी मुद्दों पर हमने विचार विमर्श किए, जो आज वर्तमान के हिंदुस्तान में कितने ज़रूरी हैं ये कहने की कोई बात नहीं है। इस दो दिवसीय सत्र के दूसरे दिन को उन्होंने क्यों बंद करवाया? जब अभिव्यक्ति की आज़ादी के पक्षधर लोग ही ऐसा करने लगेंगे तो ये चिंता का विषय तो है ही है।
मैं समझ रहा हूँ कि लोकतंत्र का प्राण है संवाद, परिसंवाद, चर्चा, परिचर्चा, तर्क, वितर्क, समर्थन, विरोध। और जो आप जिस संदर्भ में बात कर रहे हैं ज्ञानम के संदर्भ में, मैं समझ रहा हूँ कि उसमें केवल बात यही तो थी ना कि एक पक्ष ये बात कर रहा है और प्रतिपक्ष दूसरी बात करेगा। अगर वो प्रतिपक्ष प्रतिबंधित हो जब तो बात समझ में आती है कि आप किसी प्रकार का प्रतिबंध लगाएं, लेकिन मुझे इस बात से बड़ा खौफ है, मैं जानबूझ के शब्द को काम में ले रहा हूं कि वही अशोक गहलोत जो केंद्र सरकार की आलोचना इसी आधार पर करते रहते हैं कि साहब वो विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को कुचलना चाहते हैं, लोकतंत्र को कुचलना चाहते हैं, विरोध की आवाज़ को दबाना चाहते हैं, अपनी आवाज़ को सर्वोपरि बनाए रखना चाहते हैं। अब यहाँ भी तो यही हो रहा है। तो मैं देखिए एक बात दूसरी कह रहा हूँ कि सरकार सरकार होती है, मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री होता, वो किसी दल के नहीं होते, उनकी मनोवृत्ति, उनकी प्रवृत्ति और ये जो होती है वो ये कहती है सब कुछ मैं कहूँ वही सही होना चाहिए। और मुझे अफसोस की बात यह आ रही कि कौन इनके एडवाइजर हैं कि पहले दिन संपूर्ण रूप से सौहार्दपूर्ण तरीके से बहुत बेहतरीन तरीके से कार्यक्रम हो गया, जो विषय थे उन पे विवेचना होगी, विश्लेषण हो गया, और रात को साढ़े आठ बजे, साढ़े नौ बजे, मैं जहाँ तक मैं समझ रहा हूँ गलत नहीं हूँ तो, तो ये कहा जा रहा है कि आप दूसरे दिन का कार्यक्रम नहीं करेंगे। भी क्यों नहीं करेंगे? और मुझे इससे ज़्यादा अफसोस इस बात का हुआ कि जब दूसरे दिन प्रिंट मीडिया में देखा तो जो प्रतिबंध की मांग करने वाले थे उनमें से एक भी कांग्रेसी नहीं था।
और जो ध्वजियां उड़ाते हैं कांग्रेस की कम्युनिस्ट पार्टी वाले, वो उसकी मांग कर रहे थे और भीरू प्रवृत्ति दिखाते हुए वर्तमान सरकार ने उस मांग को स्वीकार कर लिया। अब मुझे बताइए, कोई सिद्धांत है, कोई मर्यादा है? और सवाल यह है कि आपको मालूम है क्या कहते हैं? आपको कहते हैं सारे मीडिया कर्मी मीडिया फ्रेंडली। अब मैं कहूं कि आप मीडिया के दुश्मन हैं तो क्या कहेंगे? क्योंकि मैं तो तथ्य के आधार पर बात कर रहा हूं, मैं तो किसी भावना के आधार पर बात नहीं कर रहा हूं। ये मेरी दृष्टिकोण से वास्तव में मीडिया या स्वतंत्रता या अभिव्यक्ति, इस पर एक तरह से कुटाराघात है। और ये कुटाराघात किसी ने करवाया है, कांग्रेस पार्टी को तो पता ही नहीं क्या हो रहा है। सवाल यह आ रहा है कि लोकतंत्र क्या है, अभिव्यक्ति। मैं आपका बहुत बड़ा आलोचक हो सकता हूं, लेकिन दुश्मन नहीं। आप मेरी बात को नहीं मान सकते हैं, लेकिन मैं बात नहीं कहूं इस बात पर आप प्रतिबंध नहीं लगा सकते। होना वास्तव में यह चाहिए कि इस मामले में कुछ लोग आते और जो कुछ आपको आशंकित थी बातें उनको संभावित होकर और वहां पर कहते कि आप इस तरह से गलत कर रहे हैं। ये जो बात है, तब तो वास्तव में लोकतंत्र की बात होती, परिसंवाद की बात होती, विचार अभिव्यक्ति की बात होती, और देश में तार्किक तरीके से लोकतंत्र आगे बढ़े इसकी बात होती, या जो है लोगों को हम सामंजस्य के रूप में बात कर सकते हैं, समझाने और समझने की ये बात होती, तब तो मैं समझता होता। लेकिन मैं ये समझ रहा हूँ ये जो ज्ञानम है, अब देखिए एक मैं, क्योंकि मैं तो उच्च शिक्षा से जुड़ा हुआ आदमी रहा हूं, अब बताइए जहां ज्ञानम आ गया वहां अज्ञानम की क्या बात हो गई? जो कुछ हम बात कर रहे हैं वो तो अज्ञानम की हो रही है और यहां पर सारा मामला ज्ञानम का हो रहा है। अब आप ये समझें कि साहब वो एक तथाकथित विचारधारा के लोग यहां पर आने की संभावना थी, उसे वातावरण बिगड़ने की संभावना थी। अगर मान लो उस ध्वनि में से मैं प्रतिध्वनि निकालूं तो क्या निकलेगी कि हमारा प्रशासन कमजोर है, हमारा शासन कमजोर है, अगर कुछ हुआ तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे, इसलिए हमको बख्शो। अगर ये बात हाई कमांड पर चली गई तो यहाँ राज्य से मेरी कमांड छीन ली जाएगी। अब ये जो बातें हैं वो मैं समझ, इसका मैं प्रतिवाद कर रहा हूँ। कांग्रेस पहले से ही बहुत कमजोर हो चुकी है और वो कहीं टुकड़े टुकड़े नहीं हो जाए, ये मुझे लग रहा है।